यूट्यूब कंटेंस वाटरें स्पिरिट सेपरेंटेड बाई मर्करी यह काला वाला जो है नीचे वो मर्करी यहां पर वैसे डाइगराम में बढ़ी ऐसे दिख भी रहा है आपको यह वाला जो डॉट वाला है यह स्पिरिट है इसको हम लोग कह रहे हैं 12.5 सेंटिमेटर और यह वाला वाटर है इसा आम लोग को दिया गया है ठीक है अब हमसे बोला गया है है calculate the relative density of spirit तो यह याद रखिए यहां पर जो दो points है a point है a और a point है b यह same level पे हैं यह आपको डाइगराम में clearly बता दिया गया है मनले डाइगराम उस तरह अच्छे से बनाया गया है कि वह समझ लें आपकी एक लेवल पे हैं अब जब यह और भी सेम level पे हैं तो हम लोग क्या कह सकते हैं प्रेशर एट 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 इस सेम एज प्रेशर एट भी अब प्रेशर प्रेशर एट एट क्या है मैं अब एटमॉस्टरिक प्रेशर भी कंसिडर करूंगा हमेशा आपको एटमॉस्टरिक प्रेशर कंसिडर करना चाहिए वह कट जाए वह अलग बात है प्रेशर एट क्या होगा इधर का प्रेशर एड भी एटमोस्वरिक प्रेशन यहां पे और इतनी डेप्ट आफ स्पीरिट की वज़े से एक्स्ट्रा प्रेशर तो एक्स्ट्रा प्रेशर जो है डियू टू स्पीरिट डेप्थ वह रोजी एच ऐसा आजाएगा एस यहां भी फिर से पी एटम आ गया है आपसे रेलेटीव डेंसिटी और स्पिरिट बूचा गया है यानि कि रो एस डिवाइड बाई रो वाटर होना चाहिए याद रखे रिलेटिव डेंसिटी की डेफिनीशन ही यह होती है कि खुद की डेंसिटी डिवाइड बाई वाटर की डेंसिटी तो वाटर की डेंसिटी हमने नीचे रखना है अगर हमने रो एस नीचे रख दिया रो हव यहां पर है बस कुछ खास करना नहीं था बिल्कुल अब्जेक्टिव टाइप सवाल था यह एंसी आर्टी का सवाल है अचा अब यही रिलेटिव डेंसिटी और स्पिरिट हो गया हव व कितना दिया गया है दस और यह कितना दिया गया है तो दस डिवाइड वाइड लिए आप चाहें तो कर लीकिये ऐसा हो जाएगा पचीज चो को सव पचीज पंचे एक सो को थी तो 4 x 5 इच गट जियरो पोइंट 8 अ यह दिस दा और यह रडी ऑफ स्पिरिट यही हमें कैलकुलेट करना था